नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त vipul kaushik आपका स्वागत करता हूं आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। आज का बाजार कैसा रहा, कल कैसा रह सकता है, nifty में क्या चाल बन रही है, क्या पोजीशंस बनती दिखाई दे रही है, उसको देखने की कोशिश करते हैं और अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा। इस एनालिसिस के बाद में इसको मैच अगर आपको लगता है ये स्टडी आपके साथ मैच होती है तो आप डिसीजन ले सकते हैं, नहीं तो प्लीज़ ये मेरा आउटलुक है, मेरा अपना एनालिसिस है जो आपसे शेयर कर रहा हूँ। बाजार में अगर देखा, nifty को देखा जाए तो आ, कल जब बाजार ने हाई लगा था 18,150 के आसपास में, उसको nifty अभी तक क्रॉस करने में फेल हुई है। और बाजार का अगर ट्रेंड को देखा जाए तो बाजार एक डाउन ट्रेंड में दिखाई दे रहा है, ऊपर के लेवल पे एक सेलिंग का संकेत दिखाई दे रहे हैं, राइट। अगर एफ I S की पोजीशन को देखा जाए तो पूरे नवंबर महीने में उन्होंने धीरे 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 जब से नवंबर स्टार्ट हुआ है वो सिर्फ सेलिंग ही कर रहे हैं, बट बाजार को मेंटेन किया हुआ है डी I S ने। डी I S की पोजीशन बड़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है, जहां पे एफ I S बेचते दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने चौबीस सौ करोड़ के आसपास का माल बेचा है, वहीं पे एफ I S ने अभी तक चार हज़ार करोड़ के आसपास का माल खरीदा है। आज भी अगर देखा जाए तो आठ सौ साठ करोड़ के आसपास की सेलिंग एफ I S ने की है, वहीं उन्नीस सौ ग्यारह करोड़ के आसपास की बाइंग डी I S की तरफ से देखने को मिली है। तो बाजार में थोड़ा सा स्ट्रेंथ डी I S देते दिखाई दे रहे हैं। बट दोस्तों अगर आपको लगता है कि मेरे एफर्ट आपको पसंद आते हैं, ये कंटेंट आपको पसंद आता है, मेरी मेहनत आपको पसंद आती है, तो प्लीज मोटिवेट करने के लिए लाइक को जरूर प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को ताकि सभी अपडेट्स आपको टाइम पे मिलते रहें। और हाँ, रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक वीडियो के नीचे दिया हुआ है। और अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के बेस्ट डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट खोल लिया जाए, जिसमें Zerodha, Angel Broking, Paytm Money, StoxKart, Upstox और भी बहुत सारे लिंक्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं, तो जहां आप चाहते हैं अपना फ्री डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं और आज ही अपने ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की शुरुआत को कर सकते हैं। अगर देखा जाए तो अभी हाल फिलहाल जो सपोर्ट है वो अट्ठारह हज़ार पचास के आसपास में एक अच्छा मेजर सपोर्ट बनता दिखाई दे रहा है। अगर अट्ठारह हज़ार पचास का सपोर्ट बन जाता है तो बाजार एक रिवाइवल की तरफ ले सकता है, नहीं तो यहाँ से अट्ठारह हज़ार पचहत्तर, eighteen thousand seventy five की क्लोजिंग है। अठारह हज़ार पचास के आसपास में एक सपोर्ट बनता दिखाई दे रहा है जो बहुत ही हल्का सपोर्ट है, बहुत मेजर सपोर्ट नहीं है। ऑप्शन चेन को भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप बनता दिखाई दे रहा है, कॉल राइटिंग हुई है, जम के कॉल राइटिंग हुई है। अठारह हज़ार एक सौ एक मेजर रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। तो यहाँ पे अगर बाजार अठारह हज़ार एक सौ को पार करता है तो हमें लगेगा बाजार में कोई तेजी आएगी। वहीं टीटीसी से अगर कंसल्ट करने की कोशिश करें तो सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन का एक मेजर लेवल है जो बिग डाउन लेवल का काम करेगा। इसके नीचे बाजार चलेगा तो ही हम सेलिंग में बैठने वाले हैं, बट ऊपर में अठारह हज़ार एक सौ एक मेजर रेजिस्टेंस का भी काम करने वाला है। अठारह हज़ार नब्बे, eighteen thousand ninety, eighteen thousand one hundred will act as a major major resistance now. Next move will come only once Nifty crosses eighteen thousand ninety with volumes, तो अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस ऑन कार्ड्स रहेगा, उसको कोई रोक नहीं पाएगा, that will that will be inevitable, उसको कोई रोक नहीं पाएगा। तो यहाँ पे जो भी ट्रेडर्स इंट्राडे में ट्रेडिंग करना चाहते हैं वो अठारह हज़ार एक सौ के ऊपर में ही बाय करें। अठारह हज़ार एक सौ के ऊपर बाय करेंगे, स्टॉप लॉस रखेंगे अठारह हज़ार पचास के आसपास में और फर्स्ट टारगेट लेंगे अठारह हज़ार एक सौ तीस के आसपास में। अगर अठारह हज़ार एक सौ पचास, एक सौ साठ के ऊपर nifty क्रॉस करती है तो हम सेकंड टारगेट अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस के आसपास लेके चलेंगे। वहीं पे सेलिंग वाले जो सेलिंग करना चाहते हैं अठारह हज़ार पचास का बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लेके चलना पड़ेगा। यहाँ से सेलिंग होगी, इसके नीचे में स्टॉप लॉस होगा अठारह हज़ार एक सौ पचास का, बट चांसेस हैं कि nifty एक थोड़े से सेलिंग जोन में, थोड़े से सेलिंग प्रेशर में देखने को दिख रही है। ऑप्शन चेन बहुत ही क्लियर, अभी आज का जो बिल्डअप है वो शॉर्ट बिल्डअप बनता दिखाई दे रहा है।
चार्ट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा कोई खास संकेत नहीं दिखाई दिया। हालांकि आखिरी के आधे घंटे में थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिला है। अठारह हज़ार के नीचे बाजार एक बार गया था पर सस्टेन नहीं किया और वहीं से अठारह हज़ार के ऊपर ही बाजार चला। तो एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट अठारह हज़ार, अठारह हज़ार पचास के आसपास में बनता दिखाई दे रहा है। तो जो भी पोजीशंस आपने बनानी है इन्हीं लेवल्स के आसपास ही डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं कि technical analysis कैसे किया जाता है, ऑप्शन चेन को कैसे स्टडी किया जाता है, टीटीसी का आप यूज करना चाहते हैं और आप एक बढ़िया प्रोफेशनल ट्रेडर और स्विंग ट्रेडर की तरह अपने आप को एस्टेब्लिश करना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में, तो हमारी अपकमिंग क्लासेस आपके शहर में होने वाली है। और आने वाली जो क्लास है हमारी बैंगलोर में है और उसके बाद हमारी क्लास होने वाली है पुणे के अंदर में। हमारी बैंगलोर क्लास होने वाली है बीस और इक्कीस नवंबर को, लास्ट क्लास होगी पुणे में सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को। जो भी बुकिंग कराना चाहते हैं नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश कर भी रहा है seven eight two seven two eight six one seven four. और अपने प्रोफेशनल ट्रेडर बनने की जर्नी को स्टार्ट कीजिएगा सीखने के बाद। चलिए अब देख लेते हैं bank Nifty. Bank Nifty में क्या खेल हो सकता है। bank Nifty का भी सिनेरियो कुछ न कुछ Nifty की तरह ही दिखाई दे रहा है। bank Nifty भी एक रेंज में ट्रेड होती दिखाई दी है। निचले स्तर पे bank Nifty ने उनतालीस हजार को टच करने की कोशिश की है और फेल की है। आज अगर देखा जाए तो सुबह के लेवल जो क्रॉस हुए थे उनतालीस हज़ार सात सौ तेईस के ऊपर bank Nifty नहीं गई थी। उनतालीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस के आसपास ही क्लोजिंग दिखाई दे रही है। तो अगर हम टीटी से टीटीसी से कंसल्ट करने की कोशिश करें तो उनतालीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस के हिसाब से उनतालीस हज़ार छः सौ एक के ऊपर breakout आने का, तो उनतालीस हज़ार छः सौ एक के ऊपर ही चलेगा बाजार तो हम बाइंग करने वाले हैं चालीस हज़ार के लिए दोबारा से, नहीं तो उनतालीस हज़ार छः सौ के टूटने के बाद हम उनतालीस हज़ार दो सौ के आसपास सपोर्ट तलाश करेंगे। तो यहाँ पे जो इंट्राडे वाले जो लोग रहने वाले हैं, इंट्राडे का सपोर्ट रहेगा उनतालीस हज़ार पाँच सौ तेरह के आसपास, thirty nine thousand five hundred thirteen. Resistance रहेगा उनतालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी, वही उनतालीस हज़ार छः सौ एक मैच हो रहा है। तो जो बाइंग करनी है उनतालीस हज़ार छः सौ एक के बाद ही बाइंग करें। चलिए ऑप्शन चेन को देख लेते हैं। ऑप्शन चेन में बिल्टअप कैसा दिखाई दे रहा है। Nifty के बाद हम देख लेते हैं bank Nifty का, और bank Nifty का बिल्टअप कैसा है। bank Nifty के अंदर भी शॉर्ट पोजीशंस बनती दिखाई दे रही हैं, शॉर्ट बिल्डअप बनता दिखाई दे रहा है। हालांकि आ, आ, कुछ कॉल राइटिंग के साथ साथ में पुट राइटिंग भी देखने को मिली, बट कॉल राइटिंग का क्वांटम कुछ ज़्यादा था। और यहाँ से देखा जाए तो उनतालीस हज़ार छः सौ के ऊपर में ही कोई तेज़ी बनेगी तो बनेगी, नहीं तो bank Nifty भी उनतालीस हज़ार छः सौ के आसपास में हाल फिलहाल एक रेजिस्टेंस फेस करने वाला है और उनतालीस हज़ार छः सौ, उनतालीस हज़ार सात सौ की एक रेंज रहने वाली है, उसके ऊपर ही bank Nifty चलेगी तो हम एक तेज़ी की संभावना की बात करेंगे, नहीं तो हाल फिलहाल के लिए एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। ट्रेंड भी अगर देखा जाए तो bank Nifty एक डाउन ट्रेंड में ही दिखाई दे रही है और डाउन ट्रेंड में भी यहाँ पे अगर इस रेजिस्टेंस को पार करती है उनतालीस हज़ार छः सौ के आसपास में वॉल्यूम्स के साथ ट्रेड करती है और यहाँ से एक ऊपर क्लोजिंग देखने को कामयाब देती है, तो हम सोचेंगे कि यहाँ पे एक करेक्शन जो यहाँ पे इकतालीस हज़ार नौ सौ से जो चल रही थी वो करेक्शन छोटी सी एक टाइम करेक्शन पूरी होगी, बट अभी हाल फिलहाल थोड़ा बैंकिंग प्रेशर में ही रहने वाला है। गाइस I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपने लेवल एनालिसिस करके ही ट्रेड दीजिएगा और, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर प्रेस कर दीजिए। आपको एक लाइक मोटिवेट करता है डेली वीडियोस बनाने के लिए। चलिए मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। Thank you so much, take care, bye bye, good night.